हाय गाइस, मेरा YouTube channel fantasy FDT11 पे आपका स्वागत है। आज मैं dream 11 में फ़ुटबॉल की टीम प्रोवाइड करूंगा, जो है A League का मैच, जो है वेस्टर्न यूनाइटेड एफसी और Macrthur FC के बीच जो मैच है, मैं उसी का ही टीम प्रोवाइड करूंगा गाइस। तो मेरे साथ ये वीडियो लास्ट तक देखिए। मैं जो भी अपडेट दूंगा, जो भी सजेस्टेड प्लेयर के बारे में बोलूँगा, आप उसके हिसाब से खुद का भी टीम बना के जा सकते हो। तो गाइस, आज का जो मैच का डिटेल्स है, टूर्नामेंट है A League का, जो है आर्मी पार्क पे खेला जाएगा। आज दो बजकर पंद्रह मिनट पे स्टार्ट होंगे ये मैच। यहाँ पर से Macrthur FC जो तीन नंबर पे है, जो दो मैच खेला है, एक मैच जीता है, एक मैच ड्रॉ किया है, उनके पास चार पॉइंट है। और अभी तक जो पिछले बार का चैम्पियन रहा है A League का, अभी तक बारह नंबर पे है, दो मैच खेला है, दो ही मैच हारे हैं, उनके पास जीरो पॉइंट है। यहाँ पर से पिछले पाँच मैच का जो रिकॉर्ड है, वेस्टर्न यूनाइटेड दो मैच जीता है, मैकार्थर ने दो बार जीता है, दोनों के बीच टाई हुआ है एक मैच। उन्नीस अप्रैल को लास्ट मैच खेला गया था, जिनमें से वेस्टर्न यूनाइटेड ने दो जीरो से जीता था। यहाँ पर से आते हैं वेस्टर्न यूनाइटेड जो दो मैच खेला है, दो मैच ही हारे हैं। फर्स्ट मैच हारे थे मेलबोर्न सिटी के साथ दो एक से, उसके बाद लास्ट मैच में तीन एक से सिडनी एफसी के साथ हारे हैं। यहाँ पर से वेस्टर्न यूनाइटेड जो अपने पिछले टीम ही यहाँ पर से बरकरार है। गोलकीपर पे योंग काफ़ी बढ़िया गोलकीपर है। राइट बैक पे गरोसियो, सेंट्रल डिफेंस पे लैक्रोइक्स, जोशुआ रिजडॉन। गारोसियो पिछले सीजन काफ़ी अच्छा गया था उनका, रिजडॉन काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करने वाला है। लेफ्ट बैक पे टॉपो स्टैनली स्टार्ट करेंगे, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी था पिछले सीजन। उसके बाद मिडफील्ड पे रहेंगे लचलन वेल्स, स्टीफन लस्टिका, नेल क्लिकलिनी और कॉर्नर पेन और जेम्स ट्रॉयसी। ये तीन यहाँ पर से खिलाड़ी यहाँ पर से काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है। लचलन वेल्स, लस्टिका जो सीनियर खिलाड़ी है अपने टीम के, जो ऑस्ट्रेलियन नेशनल टीम के, नेट क्लिकलिनी का परफॉर्मेंस भी अच्छा है। कॉर्नर पेन का भी काफ़ी अच्छा सीज़न गया था पिछले सीज़न और आज का भी अच्छा मैच जाने वाला है। यहाँ पर से ट्रॉयसी काफ़ी बढ़िया सीज़न गया था, लेकिन इस सीज़न उतना अच्छा खास प्रदर्शन नहीं कर पाए। मेन जो स्ट्राइकर रहेंगे वेंजल हिल्स, वो ये भी थोड़ा बेटर ऑप्शन रहेंगे। यहाँ पर से आते हैं तो कॉर्नर पेन काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है वेस्टर्न यूनाइटेड की तरफ से, क्योंकि ये अभी तक पिछले सीज़न पे बारह गोल दागे थे और अभी तक काफ़ी अच्छा अटैक कर रहा है अभी तक। और यहाँ पर से जो नेल क्लिकनीनी है, अभी तक एक एसिस्ट अभी तक दागा है, काफ़ी बढ़िया मिडफील्डर ऑप्शन है। उनका जो डिफेंडर है जोशुआ रिजडॉन, ये भी एक गोल दागा है अपने टीम के लिए इस सीज़न, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है। उसके बाद Macrthur FC पिछले दो मैच में एक मैच ड्रॉ किया है और एक मैच जीता है। फर्स्ट मैच ब्रिस्बेन रोड के साथ ड्रॉ किया था और यहाँ पर से लास्ट मैच जीता था दो जीरो से एडिलेड यूनाइटेड के साथ।
यहाँ पर से मकर्थर एफसी गोलकीपर पे रहेंगे फिलिप कुर्तो, राइट बैक पे स्टार्ट करेंगे भोजिका, सेंट्रल डिफेंस पे एस्पोटेमेटिस, उसकॉक और यहाँ पर से रहेंगे मैथ्यू मिलर। यहाँ पर से भुजिका का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है, जोनाथन एस्पोमेटिस का परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है, उसकॉक का परफॉर्मेंस अच्छा है। मिडफील्ड पे रहेंगे डैनियल डी सिल्वा, राइट से स्टार्ट करेंगे, सॉकेटी स्टार्ट करेंगे मिडिल से, लाचटन रोड्स और डैनियल अजानी स्टार्ट करेंगे एज ए लेफ्ट मिडफील्ड से। तो यहाँ पर से काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि डैनियल डी सिल्वा का परफॉर्मेंस अच्छा है, लाचटन रोज गोल दागे है, उनका अच्छा प्रदर्शन है, अर्जानी गोल दागे, इनका भी प्रदर्शन काफ़ी बढ़िया है। और यहाँ पर से दो स्ट्राइकर पे खेलेंगे यहाँ पर पे अल हसन टोड़े और एंथोनी कार्टर, जिनमें से टोड़े का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। इनमें से यहाँ पर से लाचलन रोज का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है क्योंकि एक गोल एक असिस्ट अभी तक इस सीज़न पे मार चुका है और डैनियल अर्जानी भी एक गोल एक असिस्ट मारा है। और डिफेंसिव खिलाफ में यहाँ पर से उसकॉक का काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा है डिफेंसिव ऑप्शन पे। तो गाइस अब मैं टीम क्रिएट करूंगा वेस्टर्न यूनाइटेड और मकर्थर एफसी के बीच जो मैच रहेगा। यहाँ पर से जो गोलकीपर के जो ऑप्शन रहेंगे यहाँ पर से कुर्तो और यहाँ पर से योंग, मैं यहाँ पर से यहाँ पर से योंग को पिक कर रहा हूँ। डिफेंडिंग ऑप्शन पे यहाँ पर से रिजडॉन को पिक कर रहा हूँ, भुजिका को पिक कर रहा हूँ, उसकॉक को पिक कर रहा हूँ और यहाँ पर से एस्पोटेमिडिस को पिक कर रहा हूँ। अदर चॉइस पे यहाँ पर से आप गारुसियो को ले सकते हो, टॉपर स्टैनली को ले सकते हो, मैथ्यू मिलर के साथ जा सकते हो, जैसे चारों मिडफील्डर आप मकर्थर एफसी के साथ जा सकते हो। यहाँ पर से आपके पास लैक्रोइस भी वेस्टर्न यूनाइटेड की तरफ से चॉइस रहेगा। यहाँ पर से मिडफील्डर ऑप्शन पे यहाँ पर से अर्जानी को पिक किया, उसके बाद यहाँ पर पे क्लिकनेनी को पिक किया और यहाँ पर से ट्रॉयसी को पिक किया। अदर चॉइस पे आपके पास डी सिल्वा है, यहाँ पर से वेल्स लचलैंड रोल्स है, लास्टिका है। आप तीनों से से एक को चॉइस कर सकते हो, दो भी चॉइस कर सकते हो। यहाँ पर से उतना अच्छा खास नहीं है। स्ट्राइकर ऑप्शन पे यहाँ पर से टोवड़े को पिक किया, कॉर्नर पेन को पिक किया और यहाँ पर से लचलन लोस को पिक किया। तो यहाँ पर से आपके पास चॉइस आ सकते हैं। दो खिलाड़ी आज का मैच स्टार्ट करेंगे, वेंजल हेल्स और कार्टर। यहाँ पर से आप वेंजल हेल्स के साथ जा सकते हो, काफ़ी अच्छा चॉइस रहेगा। तो गाइस अभी तक ये मेरा टीम रहेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन का जो ऑप्शन रहेंगे, यहाँ पर से लचलन रोज़ का अच्छी काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है, अर्जा ने अच्छा प्रदर्शन किया है, कॉर्नर पेन काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर सकता है, तो ट्वाइसी को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। तो यहाँ पर से जो मेरा टीम सेफ जो कैप्टन रहेंगे अभी तक, जैसे यहाँ पर से लचलन रोज़ को मेरे टीम में कैप्टन बनाए और वाइस कैप्टन यहाँ पर से अर्जानी को बनाए। आप यहाँ पर से ग्रैंड लीग ऑप्शन पे यहाँ पर से दो चॉइस ग्रैंड लीग पे वुजिका को और यहाँ पर से उसको को आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। रिजडॉन को भी आप ग्रैंड लीग में कोई ऑप्शन दे सकते हो क्योंकि वेस्टर्न यूनाइटेड बाउंस बैक कर सकता है, लेकिन थोड़ा सा मैकर्थर का जीतने का चांस काफ़ी ज़्यादा है।
तो यहाँ पर से ऑल द बेस्ट गाइस, आप हेड टू हेड खेलिए, स्मॉल लीग खेलिए, ज़्यादा से ज़्यादा विन करें। मैं मेरा फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा मेरा टेलीग्राम चैनल पे, जो डिस्क्रिप्शन पर और कमेंट बॉक्स पे लिंक दिया हुआ है गाइस। ऑल द बेस्ट आज के मैच के लिए, बाय बाय।